केंध्रिय क्विय मंत्रिय हमिज्षा ने मणिपूर में लोगों से शांती बनाए रखनी का पील की है और वादा किया है कि समाज के सबी वर्गों के लिए नयाय सुनिक्षित किया जाएगा साथ ही वो मणिपूर का दौरा भी करेंगे मनिपूर में इस वहीने की शुरुवात में जम कर बवाल हुआ और हिंसा की वज़े से करीब साथ लोगों की मौत ली हिंसा के दोरान घरों को भी जला दिया गया और राजी के कुछ हिस्सों से नहीं घटनाओं की भी सूचना मिली है विफक्षी दलों ने एन बीरेंस सिंग के नित्रत वाली बीजेपी सरकार पर शांती विवस्था बनाए रखने में विफल रहने का आरूप लगाया है दिल्ली में अफसरों के ट्रांसफर पोस्टिंग वाले केंद्र सरकार के अध्यादेश के खिलाफ दिली सीम अर्विन केजरिवाल विफक्ष का समर्टन चुटाने के कोशश लगातार कर रहे है इसी सिल्सले में अर्विन केजरिवाल ने आज मूंबई में NCP प्रमुक शरत पवार से मुलाकाट की इसे पहले अर्विन केजरिवाल पूलकाता में मम्ता बनर जी और मुंबई में उद्व ठाकरे से मुलाकात कर चुके हैं शरत पवार से मुलाकात के बाद अर्विन केजरिवाल ने कहा कि आठ साल तक दिल्ली के अधिकारों की लड़ाई लड़ी गई उन्होंने कहा कि उनसे लगातार शक्तियां चीनने की कोशिश की गई है केजरिवाल ने कहा कि संसद में बिल पास नहीं होने देना है गैर बीजे पी दल्द अगर साथ आएं तो अध्यादेश गिर जाएगा पंजाब के मुक्यमंदरी भगवन मान की सुरक्षा को सख्त कर दिया गया है सूतरों के मताबि केन सरकार ने सीम मान को पूरे बारत में सीयाद प्लस सुरक्षा कवर देने का फैसला किया है सीम मान के पास पहले से ही पंजाब पुलिस का सुरक्षा कवर है ऐसे में CRPF का Z PLUS कवर मिलने से उनकी सुरक्षा लेयर डबल हो गई है Z PLUS सुरक्षा मिलने के बाद अब सीम भगवनमान की सुरक्षा में 55 कमांडोस तेनात रहेंगे इसमें 10 से जादा एनेज्जी कमांडोस शामिल है राजस्तान के सीम अशोग गहलोत के खिलाब दायर आपरादिक मानहानी मामले में दिल्ली पुलिस ने अपने रिपोर्ट राउजेवनिय कोर्ट में दाखिल की है कोर्ट ने दिल्ली पुलिस को रिपोर्ट को स्बिकार कर लिया है केंद्रियत जल्शक्ती मंतरी गजेंद्र सिंग शेखावत ने गहलोत के खिलाब आपरादिक मानहानी का मुकदमा दायर किया था रिपोर्ट के आदार पर कोर्ट ये तैय करेगा कि गजेंद्र सिंग शेखावत के मानहानी के शिकायत पर राजस्तान के सियम अशोग गैलोत को समझ जारी किया जाए या नहीं मामली के अगली सुनवाई एक जून को होगी बारतिय नौसेना ने एक और कीर्थी मान रज़ दिया है नौसेना ने स्वदेशी आइनस विकरान युद्ध पोद पर मिग 29 क की राथ पर सभलता पूर्व लैंडिंग करवाई नौसेना की अपलब्दी आत्म निरबर भारत की वरती ताकत की और बड़ा कदम है इससे पहले तेजस विमान के नौसेनिक परजिन में आइनस विकरान पर सभलता पूर्व लैंडिंग की थी हाला कि तब ये लैंडिंग दिन के वक्त ही करवाई गई थी इसके अलावा कामोव 31 हेलिकॉप्टर्स को भी 28 पार्च को आइनस विकरान पर उतारा गया था तीन देशों के यात्रा कर प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी आज सुबा देश लोटाए दिल्ली के पालम एइपोर्ट पहुँचने पर बीजेपी के राश्ट्रिय जेक्ष जेपी नड़्डा समेथ बीजेपी नेताओं और कारकरताओं ने उनका भब्बस वागत किया इस दोरान प्रदान मंतरी ने कहा कि वो दुनिया के देशों में जाकर हिंदुस्तान के सामर्थ की बात करते हैं उन्होंने कहा है कि देश की मान संस्कृति का गौरवगान करते हुए वो कभी आँख नीची नहीं करते हैं पीम ने कहा है कि चुनोतियों को चुनोती देना उनका स्वभाव है दिल्ली सरकार के पूर मंतरी सतेंद्र जैन को अस्पताल में भढ़ती करवाया गया है तिहार जेल प्रशासन के सूत्रों के मताविक कलरा सतेंद्र जैन अपने वाड के अंदर बाथरूम में गिर गए थे बाथरूम के अंदर पैर फिसलने की वज़े से सतेंद्र जैन गिर गए थे आज सुबे उन्हें दीन दयाल उपादिया अस्पताल में भट्टी कराया गया दोफेर करीब बारा बजे उनकी आरत बिगड़ने लगी और उसके बाद उन्हें लोक नाराया एंट जैन परकाश हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया एक हफ़ते में तीसरी बार जैन को अस्पताल लाया गया है इससे पहले 22 मई को उन्होंने दिल्ली के ही सब्दजंग अस्पताल में ले जाया गया था तब उन्हें रीड में परिशान लेती थे माराश सरकार ने मुंबई के जुग्धी जोपडी वालों को बड़ी रहात दी है राज़ सरकार ने 2000-2011 तक जुग्धी जोपडी वालों को एसारे में घर देने का फैसला किया है महराश के डिप्टी सीम और आवास मंत्री देविंदर फर्णवीश ने कहा है कि राज़ सरकार के इस फैसले से जुगी में रहने वालों को बड़ी रहात मिलेगी हाला कि इसके लिए जुगी दारगों को शुल्क देने होगी जोपडी के की जगह सिर्फ दो लाग पचास जार रुपे में घर मिलेगा सरकार ने दोजार अठार में पुनरवास पर पॉलिसी जारी की थी जिसके लिए अब रकम निर्दारित कर दी गई महराश बोर्ड ने भी बारवी के नतीजों का ऐलान कर दिया है इस बार के परीक्षा में लड़कियों ने लड़कों को पचार दिया है इस बार कुल 91.25 प्रतिशत चातर परीक्षा में सफल हुए हैं कोंकन कशेतर में सबसे ज़्यादा 96 प्रतिशत चातर पास हुए हैं इससे पहले आज ही मद्रदेश और उत्राखंड ने भी बारवी बोर्ड के नतीजों का ऐलान किया था उत्राखंड बोर्ड में भी लड़कियों ने बाजी मारी मौसम विबा के मताबिक मौनसून पोर्ट ब्लेड से 425 किलोमेटर दूर नान कोवी द्वीप पर अटक गया है ये 6 दिन से आगे नहीं बढ़ता रहा है इसे मौनसून देश में 4-5 दिन की देरी से पहुंच सकता है आम तोर पर मौनसून केरल में 1 जून तक पहुंचता है लेकिन इस साल 5-9 जून के बीच 10 तक दे सकता है उदर आम डी ने कहा है कि इस महीने के आखिर तक में राजिस्तान, मद्धिप्रदेश समेत 13 राजियों में कुछ जगे भारी और कई लाकों में हलकी बारिश होने की संबावना है उत्तरा खंड और हिमाचल में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है जम्मो कश्मीर इमाचल उत्तरा खंड पंजाब, हरियाना, दिल्ली, राजस्तान, यूपी, बिहार जार खंड में पिछले 24 घंटों में कहीं कहीं तेज हवाओं के साथ बारिश हुई है